नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में इम्प्रूवमेंट ऑफ द सेंटेंसेस से रिलेटेड एक Practice Set लिया है। इस Practice Set में 25 क्वेश्चन कवर करेंगे। आप लोगों को ज़रूर बताना कि आप लोगों ने 25 में से कितना स्कोर किया है। और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और आप लोग स्कोर ज़रूर बताएं कि आप लोगों ने 25 में से कितना स्कोर किया है। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ये वीडियो सभी एग्जाम्स के लिए टारगेट किया गया है, तो इस वीडियो को आप लोग बिना स्किप के पूरा देखें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहले आप विजिट किए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम के लिए करंट अफेयर की तैयारी करना चाहते हैं तो डेली करंट अफेयर हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में फुल्ली डिटेल से जो है आयुष सर आप लोगों को पढ़ाते हैं। उस चैनल का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप सभी को मिल जाएगा। तो आप सभी लोग जो है करंट अफेयर के लिए ज्वाइन कर लीजिए। उसमें आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में करंट अफेयर फुल्ली डिटेल से बताया जाता है। तो उस चैनल का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, या फिर आप यूट्यूब पे सर्च कर लीजिए solution with Abhi, solution with Abhi आप लोग सर्च कर लीजिए तो चैनल आ जाएगा सॉल्यूशन विद अभी। ये जो है ये करंट अफेयर के लिए चैनल लॉन्च कर दिया है, जिसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में फुल्ली डिटेल से करंट अफेयर पढ़ाया जाता है। तो आप सभी लोग जो है ज्वाइन कर लीजिए जो जो करंट अफेयर पढ़ना चाहता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है question number 1, they reached at Calcutta on Monday last. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए, तो यहाँ पे जो अंडरलाइन है रीच्ड एट कैलकाटा, तो इसकी जगह क्या आ सकता है, नो इम्प्रूवमेंट भी हो सकता है। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 1 का, ये इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आप लोगों को ये चीज़ याद रखनी है, जो रीच है, रीच के बाद कोई भी प्रपोजिशन नहीं आती है जब यह जो है डेस्टिनेशन को फॉलो करता है। जब यह डेस्टिनेशन को फॉलो करता है, इसमें कैलकाटा को फॉलो कर रहा है, तो यहाँ पे जब ये डेस्टिनेशन को फॉलो कर रहा होगा रीच, तो इसके बाद कोई भी प्रपोजिशन नहीं आती है। तो इस वजह से यहाँ पे रीच्ड एट कैलकाटा की जगह जो आएगा ये आएगा रीच्ड कैलकाटा। तो ये आप याद रखें, तो इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आपको ये बात याद रखनी है, रीच के बाद कोई प्रपोजिशन नहीं आती है जब यह डेस्टिनेशन को फॉलो कर रहा हो, जैसे इसमें जो है कैलकाटा दिया है। अगला जो क्वेश्चन है question number 2, I did not saw my cousin in Madras. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आपको ये चीज़ याद रखनी है, जब did not आ गया है, जब डिड आ गया है तो verb की आपको फर्स्ट फॉर्म लिखनी है। अगर आपको डिड नहीं मिला है अगर आपको डिड नहीं दिया है तो आपको verb की सेकंड फॉर्म लिखनी है, अगर डिड दिया है सेंटेंस में तो आपको verb की फर्स्ट फॉर्म लिखनी है। तो यहाँ पे did not सी हो जाएगा, तो सी की जो सेकंड फॉर्म है ये सॉ होती है, तो यहाँ पे जो है थर्ड फॉर्म जो होती है ये सीन होती है। तो यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म जो है ये सी हो जाएगा, तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number third, corruption is the most serious problem in India. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा नो इम्प्रूवमेंट। तो यहाँ पे जो लिखा है द मोस्ट सीरियस प्रॉब्लम, तो यहाँ पे द मोस्ट जो है लिखा है द मोस्ट सीरियस, इसकी जगह आपको जो है लिखना था चार ऑप्शन में से। तो यहाँ पे जो है मोस्ट जो है अपने आप में सुपरलेटिव डिग्री है और सुपरलेटिव डिग्री से पहले हमेशा द आता है। तो यहाँ पे जो है ये नो इम्प्रूवमेंट इसका आंसर हो जाएगा, मतलब इसमें कोई चेंज नहीं होगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर जो है, somebody must be made to answer for the security scheme. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा नो इम्प्रूवमेंट। आपको ये चीज़ याद रखनी है, जब आंसर के बाद जब आंसर के बाद प्रपोजिशन टू आएगा तो आगे जो है कोई पर्सन होगा। जब आगे जो है आंसर के बाद टू प्रपोजिशन कब आएगा, जब आगे कोई पर्सन होगा। अगर आंसर के बाद फॉर प्रपोजिशन आया है तो आगे कुछ भी हो सकता है, तो ये डिपेंड करता है सेंटेंस पे। तो यहाँ पे जो है द सिक्योरिटी स्कीम के बारे में बात करी गई है, तो यहाँ पे आपको याद रखना है जब आंसर के बाद फॉर प्रपोजिशन आएगा तो आगे किसी भी चीज़ के बारे में बात हो सकती है, और जब आंसर के बाद टू आएगा तो आपको आगे ये चीज़ याद रखनी है कि आगे पर्सन आना चाहिए। जब आंसर के बाद टू प्रपोजिशन आएगा तो इसमें जो है नो इम्प्रूवमेंट इसका करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आंसर के बाद फॉर प्रपोजिशन दिया है जो कि करेक्ट है, और आगे जो है द सिक्योरिटी स्कीम के बारे में बात की गई है। अगर यहाँ पे पर्सन होता कोई तो आंसर के बाद टू प्रपोजिशन आप लगाते, तो ये आप याद रखें। तो इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number five, he behaves like coward. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो आप ये चीज़ याद रखें, जो बिहेव है, जो यहाँ पे लिखा है बिहेव्स, तो बिहेव जो है एक verb है, तथा जो एडवर्ब होता है, एडवर्ब जो है verb को क्वालिफाई करता है। जो एडवर्ब होता है ये verb को क्वालिफाई करता है, तो ये आप याद रखें। तो इस वजह से इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे नाउन दिया है तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आपको ये पता होना चाहिए जो एडवर्ब होता है ये verb को क्वालिफाई करता है, और verb जो है यहाँ पे बिहेव दिया है, तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है, neither of them went to the cinema. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा।
तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, नो इम्प्रूवमेंट इसका करेक्ट हो जाएगा। आप ये चीज़ याद रखें, बोथ के साथ कभी भी नॉट नहीं आ सकता है। जैसे बोथ इसमें लिखा है तो इसके साथ कभी भी नॉट नहीं आ सकता है, बोथ के साथ नॉट नहीं आ सकता है। तो हमारे दो ऑप्शन तो गलत हो गए हैं और तीसरा ऑप्शन तो आ ही नहीं सकता है। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा नो इम्प्रूवमेंट करेक्ट हो जाएगा। आप ये चीज़ याद रखें, जब दो में से कोई भी नहीं के लिए बात करें, जब दो में से एक भी नहीं के लिए बात की जाए तो नाइदर ऑफ होता है, तो ये आप याद रखें। तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, नो इम्प्रूवमेंट। अगला जो क्वेश्चन है question number seven, did you finish the work yet question mark. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो ये चीज़ आप याद रखें। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे जो लिखा है येट, येट जो है ये आमतौर पे जो है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में नेगेटिव वाक्यों में यूज होता है। जो येट है, येट जो है present perfect tense negative sentences में यूज होता है। तो इस वजह से हम यहाँ पे प्रेजेंट परफेक्ट नेगेटिव यूज करेंगे। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number eight, I will tell you as soon as I will know. तो I will know की जगह आप लोगों को जो है चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन चूज करना है, तो आप लोग इसमें सोच लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आपको याद रखना है जो एज सुन एज लिखा है, एज सुन एज के बाद कभी भी जो है सिंपल फ्यूचर का यूज नहीं होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ए ऑप्शन भी फ्यूचर में दिया है, ये भी फ्यूचर में दिया है, तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number nine, we met a lot of people at our holidays. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट ऑप्शन जो हो जाएगा, यहाँ पे जो एट लिखा है एट नहीं होना चाहिए, यहाँ पे जो होना चाहिए ये ड्यूरिंग होना चाहिए। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ सेंटेंस में जो है समय की अवधि के बारे में बात की गई है, तो यहाँ पे ड्यूरिंग होगा ना कि एट। एट जो है ये पॉइंट ऑफ टाइम के लिए यूज़ होता है और जब समय की अवधि के लिए यूज़ करना हो तो यहाँ पे ड्यूरिंग यूज़ करते हैं, तो इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और एट का यूज़ जो है ये पॉइंट ऑफ टाइम के लिए यूज़ होता है, एट का यूज़ जो है पॉइंट ऑफ टाइम के लिए यूज़ होता है, ये भी चीज़ आप याद रखें। तो यहाँ पे जो है एट गलत हो जाएगा, ड्यूरिंग इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number ten, she paid close attention to the man sitting besides her. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो बिसाइड्स लिखा है तो बिसाइड्स की जगह जो है बिसाइड होना चाहिए। तो सबसे पहले आपको दोनों का मतलब पता होना चाहिए। तो बिसाइड्स का मतलब जो होता है ये होता है अपार्ट फ्रॉम, मतलब के अलावा।
जबकि बिसाइड का मतलब होता है कि नेक्स्ट टू, मतलब के बगल में। तो यहाँ पे जो है के बगल में बैठने की बात की गई है, तो इस वजह से यहाँ पे जो है बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे जो है बिसाइड्स नहीं होना चाहिए, बिसाइड्स का मतलब होता है के अलावा, तो यहाँ पे के अलावा की बात नहीं की गई है, तो यहाँ पे जो है उसके बगल में बैठने की बात की गई है, तो इस वजह से बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 11, I shall see him only if he agreed to bear the cost. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा, इसका जो है यहाँ पे अग्रीड जो लिखा है, यहाँ पे अग्रीड नहीं होना चाहिए, यहाँ पे जो है अग्रीज होना चाहिए। तो आप ये चीज़ याद रखें, ये सेंटेंस जो है कंडीशनल सेंटेंस है। आप ये चीज़ याद रखें, जो इफ़ वाला सेंटेंस है, इफ़ में अगर सिंपल प्रेजेंट दिया है तो आगे वाले में जो है सिंपल फ्यूचर होगा। तो आगे जो है सिंपल फ्यूचर दिया है और इफ़ वाले सेंटेंस में जो है सिंपल प्रेजेंट हमें लिखना है, तो इस वजह से जो है हमारा ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है question number 12, I can accept anything than dishonesty. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे जो है सेंटेंस के जो है मतलब के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है सेंटेंस का जो मतलब निकल रहा है ये निकल रहा है मैं बेईमानी के अलावा कुछ भी स्वीकार कर सकता हूँ, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। तो बेईमानी के अलावा कुछ भी स्वीकार कर सकता हूँ, तो एनीथिंग अदर देन डिसऑनेस्टी, तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 13, no sooner had she heard the news when she fainted. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो आपको मैंने कंजंक्शन में मैंने बताया नो सूनर के बाद हमेशा आपको जो है याद रखना है देन आता है, ना कि वेन। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नो सूनर के बाद हमेशा आपको जो है देन लगाना है, ना कि वेन। तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14 जो है, he said that I saw him last year to discuss the documents. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो सेंटेंस में जो है हमारा जो है इनडायरेक्ट दिया है और इनडायरेक्ट में जो है यहाँ पे लास्ट ईयर दिया है, मतलब सेंटेंस जो है जब ये डायरेक्ट में रहा होगा तो ये जो है पास्ट इंडेफिनिट में रहा होगा। तो इसको जब हम इनडायरेक्ट में बदलेंगे तो ये हम बदलेंगे पास्ट परफेक्ट में। तो पास्ट परफेक्ट की जो हेल्पिंग verb है ये है हैड सीन। तो यहाँ पे जो है सौ की जगह जो है हैड सीन होना चाहिए। तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि सेंटेंस हमारा जो है इनडायरेक्ट स्पीच में है और इनडायरेक्ट स्पीच में जो है लास्ट ईयर दिया है, तो लास्ट ईयर दिया है तो सेंटेंस का जो डायरेक्ट है ये जो है पास्ट इंडेफिनिट में रहा होगा। तो जब इसको हम इनडायरेक्ट में बदलेंगे तो ये जो बदलेगा किसमें, ये बदलेगा पास्ट परफेक्ट में। तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15 जो है, Kalidas is the Shakespeare of India. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो इसका जो राइट ऑप्शन जो हो जाएगा नो इम्प्रूवमेंट। तो Kalidas is the Shakespeare of India, तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, मतलब नो इम्प्रूवमेंट। तो ये सेंटेंस जो है सही है। तो ये आप सभी को पता हो, पता होगा कि जो भारत के शेक्सपियर हैं ये कालिदास को कहा जाता है। तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, देम शूज आर माइन। तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका जो राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो दोज आया है, दोज का यूज़ जो है एक से अधिक व्यक्तियों या फिर चीज़ों के लिए किया जाता है जो दूर हों। और यहाँ पे जो देम लिखा है, देम अपने आप में जो है प्रोनाउन है और शूज़ जो है अपने आप में नाउन है। तो मैंने आपको बताया था कि प्रोनाउन जो है ये नाउन के स्थान पर आता है, ना कि नाउन के साथ। तो यहाँ पे नाउन के साथ तो कभी भी नहीं आ सकता है। तो यहाँ पे जो है इसका दोज करेक्ट हो जाएगा। और दोज का यूज़ जो है ये एक से अधिक चीज़ों या वस्तुओं के लिए जो है, चीज़ों या व्यक्तियों के लिए किया जाता है जो दूर हों। तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, Keats says the idea very well his poems. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, एक्सप्रेसिस इसका करेक्ट हो जाएगा। आप ये चीज़ हमेशा याद रखें, जो आइडियाज़ होते हैं आइडियाज़ को हम जो है व्यक्त करते हैं, मतलब एक्सप्रेस करते हैं, ना कि बोलते हैं, ना कि वर्णन करते हैं। तो ये चीज़ आप याद रखें, आइडियाज़ को हमेशा आप एक्सप्रेस करते हैं, मतलब कि व्यक्त करते हैं। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आइडियाज़ को हमेशा जो है व्यक्त किया जाता है, मतलब एक्सप्रेस किया जाता है। तो यहाँ पे इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, the enemy soldiers went back hastily. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे वेंट बैक की जगह जो राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा इसका बी ऑप्शन, रिट्रीटेड इसका करेक्ट हो जाएगा, जिसका मतलब होता है मोर्चा छोड़ना। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, I will be giving blood in the hospital at 9 A M tomorrow. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा यहाँ पे इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। हम लोग जो है ब्लड को डोनेट करते हैं ना कि गिविंग। तो यहाँ पे जो है ब्लड को डोनेट करते हैं, तो यहाँ पे डोनेटिंग इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, the transport workers have organised a strike asking for more salary. तो यहाँ पे जो है आस्किंग फॉर की जगह आपको जो है चार ऑप्शन में से चूज करना है। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा डिमांडिंग। तो यहाँ पे जो लिखा है आस्क फॉर, तो आस्क फॉर का जो मतलब होता है ये होता है डिमांडिंग। तो यहाँ पे आस्क फॉर गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे जो अप्रोप्रिएट है ये डिमांडिंग इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, I hope I am going to get fever soon. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा।
तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये फियर हो जाएगा। तो यहाँ पे आप ये चीज़ याद रखें, अच्छी चीज़ों के लिए हमेशा उम्मीद की जाती है और जो है बुरी चीज़ों के लिए आशंका की जाती है। तो यहाँ पे जो है अच्छी चीज़ों के लिए होप यूज करेंगे और जो है फियर जो है ये बुरी चीज़ों के लिए यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे फीवर की बात की गई है, मतलब ये बुरी चीज़ है, तो इस वजह से यहाँ पे फियर होगा। और अच्छी चीज़ों के लिए उम्मीद की जाती है और बुरी चीज़ों के लिए आशंका होती है। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 22, when we came out of the cinema it was falling with rain. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, पोरिंग इसका करेक्ट हो जाएगा। आप ये चीज़ याद रखें, जब बारिश बहुत तेज हो रही हो, जब बारिश बहुत तेज हो रही हो तो इसके लिए जो हम यूज़ करते हैं ये करते हैं पोर। तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं पोर। तो यहाँ पे जो है आईएनजी फॉर्म दी है, तो सेंटेंस जो है ये जो दिया है ये दिया है पास्ट कंटिन्यूस में, तो इस वजह से इसमें हम आईएनजी जोड़ देंगे। तो इसमें जो है पोरिंग इसका करेक्ट हो जाएगा। जब बारिश बहुत तेज हो रही हो तो इसके लिए हम जो है पोरिंग यूज़ करते हैं, तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty third, my foot is paining. तो इसमें आप लोग जो है पेनिंग की जगह चार ऑप्शन में से चूज कर लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इसका जो है ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आप ये चीज़ याद रखें, शरीर के दर्द के लिए हमेशा जो है आप एक यूज़ करेंगे, शरीर के दर्द के लिए हमेशा आप एक यूज़ करेंगे और इसमें जब हम आईएनजी लगा देंगे तो ये जो हो जाएगा ये हो जाएगा एकिंग। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। शरीर के दर्द के लिए हमेशा आप एक यूज़ करेंगे, ए सी एच ई, तो ये यूज़ करेंगे जब शरीर के दर्द के लिए बात की जाए। जब इसमें हम आईएनजी लगाएंगे, जैसे इसमें आईएनजी लगा है तो इसमें हम आईएनजी लगा देंगे तो ये हो जाएगा एकिंग। तो इसका जो है ये ऑप्शन इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगले जो क्वेश्चन है question number 24, she gave most of her time to dance. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो आप ये चीज़ ध्यान से समझिए, जब कोई आर्ट या फिर स्किल या फिर कोई डांस सीखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा समय देता है तो यहाँ पे जो है समय को गेव नहीं होगा, तो ये होगा डेवोटेड, मतलब ये समय जो है वो समर्पित करता है उस चीज़ को सीखने के लिए, या फिर आर्ट या फिर स्किल या फिर डांस को सीखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा समय देने के लिए जो है डिवोट यूज़ करते हैं, ना कि गेव। तो यहाँ पे गेव गलत हो जाएगा, डिवोट इसका करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है डिवोटेड इसका सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 25, the prime minister established a commission to look after the plight of the widows. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए एस्टेब्लिश्ड की जगह क्या होगा।
तो आप ये चीज़ याद रखें, जो कमीशन है, कमीशन को कभी भी जो है इस्टेब्लिश नहीं किया जा सकता है, तो कमीशन को जो है सेटअप किया जाता है। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 26, Raju requested me to his birthday party tomorrow. तो इसका आंसर जो है आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है कि रिक्वेस्टेड की जगह क्या चार ऑप्शन में से होगा। तो आप लोगों को जो है कमेंट करके जरूर बताना है कि इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। थैंक यू फ्रेंड्स, आप लोगों ने जो है 25 में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगर चैनल पे पहले आप विजिट किए हैं, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।